जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल foji maths academy में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए। SSC gd 2021 की जो वैकेंसी आ रही है, जिसकी notification आ रही है, क्या दोस्तों इसमें एज का क्राइटेरिया में आपको 18 से 25 साल रहेगा दोस्तों, या एज में छूट मिलेगी नहीं मिलेगी, इस वैकेंसी के बारे में। साथ ही आज आप सभी को पता है इसकी notification आने वाली है, शाम को 5 बजे तक इसकी notification आ जाएगी। उसमें क्या क्या क्राइटेरिया आएगा वो सभी की मैं डिटेल आपको दूंगा, लेकिन साथ में कुछ ऐसी चीजें मैं बता रहा हूं दोस्तों जो आपको विशेष रूप से ध्यान रखनी है notification के बारे में भी, और notification आने के बाद में जब आप form apply करने जाओ तो दोस्तों SSC gd 2021 की जो वैकेंसी है इसके बारे में पोस्ट भी आपको आज शाम को क्लियर हो जाएगी 5 बजे के आसपास, आप सभी को पता है पोस्ट क्लियर हो जाएगी। और इसकी एज का क्राइटेरिया में क्या 2 साल रहेगा, क्योंकि कई जगह आप सभी को पता है कई लोग अभी झूठ बोलना शुरू कर देंगे 18 से 25 साल रहेगा, 18 से 25 साल एज ये 100% है कि 18 से 25 साल रहेगा। बहुत सारे ऐसे चैनल है यूट्यूब पर जो झूठ बोलते हैं दोस्तों। यूट्यूब पर ज्यादातर जो झूठ बोलने वाले चैनल हैं उनकी क्या ग्रोइंग भी ज्यादा होती है, लोग ज्यादा देखते हैं। क्यों देखते हैं उनको ज्यादा? क्योंकि झूठ बोल रहे हैं, सही बात बोलेगा और अच्छी पसंद आएगी नहीं। दोस्तों एज में छूट मिलने का चांसेस जरूर है, लेकिन फिर भी 18 से 25 साल एज में, मतलब 18 से 25 साल एज हो जाएगी, ये कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है, ना इसकी कोई पुष्टि है, ना इसका कोई notification है। इस बात का विशेष ध्यान रखें, जब notification आएगा उसमें एज क्राइटेरिया आ जाएगा, उसके बाद में आप इस बात पे विशेष ध्यान रखना कि क्या एज आती है, वो आपको आज शाम को 5 बजे क्लियर हो जाएगी। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनका झूठ बोल के पेट भरता है, पूरे दिन झूठ बोलते रहते हैं, उनको ऐसा लगता है कि झूठ बोल के काम चल जाएगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं वास्तविक रूप से दोस्तों। झूठ बोल के फॉलोइंग बढ़ाई जा सकती है, लेकिन वो काम में नहीं आएगी, क्योंकि सबको पता है कि झूठ झूठ ही होता है। फिर बाद में सबको पता चल जाएगा कि इसने झूठ बोला है। कितने एक दिन बोलते हैं ना, बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, कटना ही कटना है एक दिन। तो झूठ तो एक दिन पकड़ा जाना ही जाना है, तो उस, उन बातों में नहीं आए दोस्तों। कुछ चैनल ऐसे हैं जो खुद की आ, मतलब ग्रोइंग के लिए झूठ बोल रहे हैं, तो 18 से 25 साल के अभी तक तो ऐसी कोई अपडेट नहीं है। लेकिन दोस्तों आपको विशेष रूप से क्या ध्यान रखना है, क्या क्या गलती नहीं करनी है फॉर्म में, उसके बारे में ये वीडियो दोस्तों। SSC gd की notification आएगी, notification में जो चीजें आएगी वो तो मैं आपको जरूर लेके आऊंगा, समझाऊंगा अच्छे से। लेकिन उससे पहले मैं आपको कुछ ऐसी बात बता दूं जिनका आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। ध्यान रखना ही है, क्योंकि नहीं तो फॉर्म हो जाएगा रिजेक्ट, बाद में रोने से अच्छा है अभी इस बात का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछे, सर जाति प्रमाण पत्र नया बनाए क्या, मूल निवास नया बनाए क्या, या हमारा कोई डॉक्यूमेंट्स है उसको नया बनाने की जरूरत है क्या, सेंटर का लगा है क्या। दोस्तों जितने भी कास्ट सर्टिफिकेट आप लगाते हो, जितने भी आरक्षण के जो सर्टिफिकेट लगाते हो, आपको सेंटर के ही लगाने हैं। SSC gd में आपका कास्ट सर्टिफिकेट सेंटर का ही होना चाहिए, स्टेट का नहीं होना चाहिए। स्टेट का कोई चलेगा नहीं, ठीक है। हिंदी इंग्लिश दोनों में आता है कास्ट सर्टिफिकेट सेंटर का, तो वो लगाना है, चाहे कोई सी भी लैंग्वेज में हो, लेकिन सेंटर गवर्नमेंट का होना चाहिए, स्टेट का नहीं। स्टेट का अब बच्चे ये बोलते हैं कि सर मूल निवास स्टेट का, तो मूल निवास बेटा स्टेट का ही होता है, लेकिन अब आपको ध्यान क्या क्या रखना है, कुछ ऐसी गलतियां बता रहा हूं जो अक्सर बच्चे कर देते हैं फॉर्म भरने में। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों, पिछली कई जो वैकेंसी रही है, इससे पहले जो वैकेंसी रही है SSC GD की, उनमें अगर फॉर्म में बच्चों के मिस्टेक हो गई है तो उनको मतलब सुधारने का मौका दिया गया है। लेकिन पिछली वैकेंसी में मौका नहीं दिया गया है, बच्चों के फॉर्म कर दिए गए, रिजेक्ट है, और वो भी किए थे तीन साल बाद में। आज फॉर्म भरोगे, फॉर्म सबमिट हो जाएगा, एग्जाम भी दे लोगे, मेडिकल भी दे लोगे, फिजिकल भी दे लोगे, मेरिट आने से दस दिन पंद्रह दिन पहले आएंगे आपके रिजेक्शन लेटर, तब रहोगे। तो कुछ मैं बातें जो बता रहा हूं अच्छे से जान लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए कि क्या क्या आपको इन बातों का ध्यान रखना है। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखिए। सबसे पहले मैं कई बार बोल चुका हूं कि आपकी जो टेंथ क्लास की मार्कशीट है, कुछ बच्चे ऐसा बोलते हैं कि सर हमारे पास में नो जो ओरिजिनल मार्कशीट नहीं है या डुप्लीकेट मार्कशीट है। दोस्तों जो भी बोर्ड से, प्रमाणित बोर्ड से आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट है, अगर आपकी गुम हो गई है तो कोई बात नहीं, आप ओरिजिनल वापस वहां से निकाल लीजिए। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना वो बताऊं, टेंथ क्लास की मार्कशीट के अंदर आपका नाम, आपके माता पिता का नाम और आपके रोल नंबर, ये जब फॉर्म सबमिट करो तो बिल्कुल आंखें खोल के देख लेना, आंखें फाड़ के देख लेना। अगर आप इन तीन चार चीजों में अगर मिस्टेक कर दिए, टेंथ, चाहे टेंथ में आपका नाम हो, आपके माता पिता का नाम हो या आपका रोल नंबर हो, आपके परसेंटेज हो, इनमें आपको बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं करनी। अगर इनमें आपने गलती कर दी है, फॉर्म भरते समय समय ध्यान नहीं दिया, तो फिर आप बहुत मुश्किल में पड़ जाओगे। मुश्किल में कैसे पड़ जाओगे दोस्तों, क्योंकि टेंथ क्लास पास बेस ये वैकेंसी है, इसमें टेंथ क्लास की बहुत ज्यादा महत्व रखता है। अगर आपने वहां पे कोई भी गलती कर दी, जब वेरिफिकेशन होती है आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट की, और आपके जो नाम है आपके मूल निवास में, आपके कास्ट सर्टिफिकेट में आपके माता पिता के जो नाम है वो सेम नहीं पाए जाने की स्थिति में फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये notification में अच्छे से लिखा हुआ आता है, बहुत बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ आता है, तो इस बात का विशेष ध्यान रख लीजिए। दूसरी बात, आपका मूल निवास भले ही स्टेट का हो, अगर ज्यादा पुराना हो गया तो नया बना लीजिए। अगर उसमें आपके माता पिता के नाम में सरनेम नहीं है, टेंथ क्लास की मार्कशीट में सरनेम है, तो उस नाम को, आपके माता पिता के नाम को मूल निवास में और आपके खुद के नाम को मूल निवास में टेंथ क्लास की मार्कशीट के अनुसार लिखिए, वापस से बना लीजिए। अगर बनाया हुआ है अच्छी बात है, अगर नहीं बनाया हुआ है तो मतलब आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट में जो आपका नाम है बच्चा, वही सेम आपके माता पिता का नाम होना चाहिए। अगर इसमें कहीं गलती कर दी मेरे बच्चे तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो सेम एज it is होना चाहिए, कोई मीनिंग मिस्टेक नहीं होना। अगर माता पिता के खुद के डॉक्यूमेंट्स में भले सरनेम हो या नहीं हो, उनके डॉक्यूमेंट्स में कोई भी नाम हो उसे कोई मतलब नहीं है। आपकी टेंथ क्लास की मार्कशीट में जो आपका नाम है वही नाम आपके कास्ट सर्टिफिकेट में और वही नाम आपके मूल निवास में होना चाहिए। दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का है, उसमें इस बात का विशेष ध्यान रखें, आपका खुद का नाम इंग्लिश और हिंदी दोनों में, इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपका खुद का नाम, आपके माता पिता का नाम बिल्कुल एज it is होना चाहिए। एक जब आप रोल नंबर भरते हो टेंथ क्लास की मार्कशीट का, तो उसका भी जो नाम है उसके जो नंबर है उनका विशेष ध्यान रखना। अगर रोल नंबर ऊपर नीचे हो गए वेरिफिकेशन के टाइम आप पे फंस जाओगे। दोस्तों कई बच्चों के पुलिस केस हो रखे हैं, पुलिस केस होने से वो उनको लग रहा है कि वो भर्ती नहीं देख पाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं है। अगर कई बच्चों में पुलिस केस हो भी रखे हैं तो वो फॉर्म फिलअप कर देना। जब तक आपको कोर्ट से सजा नहीं दी जाती, आप यानी आप किसी कारणवश अपराधी मानकर जेल नहीं काटते हो, तो उस कंडीशन में दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हो, नौकरी भी पा सकते हो, कोई चिंता की बात नहीं है। केस तो किसी पे भी हो जाएगा, केस हो जाने से अपराधी प्रूफ नहीं होता। जब आप किसी गुनहगार या अपराधी प्रूफ हो जाते हो तो उस कंडीशन में तो उस कंडीशन में फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा, या आप जब भर्ती हो गए उसके बाद में पुलिस वेरिफिकेशन में रिजेक्ट हो जाएगा। लेकिन उससे पहले यानी आप पे किसी ने केस कर रखा है, कुछ भी कर रखा है, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब एक विशेष जो आपको ध्यान रखनी बात है वो ये है कि कई बच्चों को मेडिकल का डर लगता है कि सर मेडिकल पास होऊंगा कि नहीं होऊंगा, फिजिकल पास होऊंगा या नहीं होऊंगा। दोस्तों वैसे तो इस केवल आपकी मेडिकल और फिजिकल की प्रॉब्लम के लिए मैंने नया चैनल बनाया है, कमांडो फिजिकल टिप्स। उस चैनल को आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर लीजिए, थोड़ा स्क्रॉल करोगे नीचे मिल जाएगी मेरी फोटो के साथ में, तो उस चैनल से आप जुड़ जाइए। वहां पर मैं केवल मेडिकल और फिजिकल की टिप्स दूंगा। लेकिन एक बात और बता दूं मैं खास, आपका फिजिकल चाहे कैसा भी हो, आपका मेडिकल चाहे कैसा भी हो, अगर आपको कोई बड़ी बीमारी नहीं है, बड़ी बीमारी का मतलब कोई जैसे कैंसर, टीबी या कोई हड्डी बिल्कुल क्रैक नहीं है, बिल्कुल टेढ़ी मेढ़ी नहीं है, तो वो तो अगर इन केसेस में है तो, तो मैं नहीं कर सकता। लेकिन अगर आपके मेडिकल में जैसे कान का ऑपरेशन हो रखा, आंख का ऑपरेशन हो रखा, दांत कम ज्यादा है, टीएनएस है, नाक का ऑपरेशन हो रखा, या इस प्रकार की कोई छोटी छोटा स्क्रैच है या फ्लैट फुट है, इस प्रकार की अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप फॉर्म भर दीजिए, क्योंकि SSC GD का मेडिकल कैसे होता है वो मैं बताऊंगा आपको कि कैसे होता है SSC GD का मेडिकल, और उसमें आप पास हो जाओगे, ये मेरी गारंटी है दोस्तों। तो फॉर्म जरूर अप्लाई कर देना जिन बच्चों को लगता है कि मेडिकल में पास हो। फिजिकल की अगर बात करें कि फिजिकल का क्राइटेरिया क्या रहेगा, फिजिकल का क्राइटेरिया सेम रहने के चांसेस ज्यादा है। अगर कुछ क्राइटेरिया अगर इसमें बढ़ता है तो मैं आपको वो जरूर बता दूंगा कि क्या क्राइटेरिया इसका बढ़ता है। लेकिन फिजिकल आप सभी पास कर लोगे, जो पेपर पास कर लेगा उस बच्चे को मैं अपने पास बुला लूंगा, मेरे पास आ जाना, फिजिकल पास कराने की गारंटी मेरी है, मैं करा दूंगा फिजिकल पास और मेडिकल पास। लेकिन पेपर आपको बेटा खुद को पास करना पड़ेगा और उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। लेकिन फॉर्म अप्लाई करने में ये जो मैंने बातें बताई है इसका विशेष ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप अभी गलती कर गए बाद में कि अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, बाद में समय निकल जाएगा। इसलिए फॉर्म भरने के समय विशेष ध्यान रखें दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।